फोर्थ नवंबर 2023 में Saturn Aquarius साइन पर डायरेक्ट मोशन पर आने वाले हैं। तो सबसे पहले इस Video का मैं एनालिसिस पार्ट बताऊंगी और उसके बाद आप सभी लग्न वालों के लिए मैं प्रेडिक्शन दूंगी। Video का टाइम स्टैम्प इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड इस Video के कमेंट सेक्शन पर अवेलेबल है। और अगर आप लोग मेरे channel पर कोई भी नए व्यूअर है एंड अभी तक आप लोगों ने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड नोटिफिकेशन यानी बेल आइकन को प्लीज़ ऑन कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई भी नया Video बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए आज के टॉपिक पर बात करना शुरू करते हैं। तो देखिए, Saturn Aquarius साइन पर डायरेक्ट मोशन पे आएंगे फोर्थ नवंबर 2023 में। और अगर आप नेचुरल कालपुरुष कुंडली से अगर जज करो तो Aries लगना होता है और Aries से Aquarius का जो पोजीशन होता है वो इलेवेंथ हाउस होता है। तो नेचुरल कालपुरुष कुंडली में सैटर्न जो है वो बाधकेश लॉर्ड है, यानी ऑब्स्टिकल गिविंग प्लैनेट जो प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। But at the same time Saturn tenth house and eleventh house को भी रूल करते हैं। Tenth house of work and eleventh house जो कि हमारे wish fulfilment, gains, success, achievement, money flow को रिप्रेजेंट करता है, fulfilment of our hopes, wishes and desire को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर देखिए कॉन्ट्राडिक्टरी रिजल्ट्स आपको दिखाई देंगे और ये कॉन्ट्राडिक्टरी रिजल्ट्स आपके पर्टिकुलर हॉरोस्कोप के ऊपर डिपेंड करके आएगा। अगर आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड, पर्यंतरदशा लॉर्ड अगर पॉजिटिव रिजल्ट की तरफ इंडिकेशन दे रहा है तो मोस्ट डेफिनेटली मैक्सिमम रिजल्ट जो होंगे वो पॉजिटिव होंगे। पर अगर आपका चार्ट और आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड, पर्यंतरदशा लॉर्ड अगर नेगेटिव रिजल्ट की तरफ इंडिकेशन दे रहे हैं तो ज़्यादा नेगेटिव होंगे, बट पॉजिटिव रिजल्ट्स भी कुछ कुछ आएंगे। तो इसी वजह से इस Video का जो ट्रांजिट पार्ट, जो एनालिसिस पार्ट है, उसको समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एक तरफ अगर आप, और साथ ही में देखिए थर्टीथ अक्टूबर को राहु केतु भी अपना साइन चेंज करके राहु Pisces साइन पर एंटर करेंगे, केतु जो है वो Virgo साइन पर एंटर करेंगे। तो देखिए एक तरफ ये टाइम एक बहुत ही अच्छा टाइम है जहाँ पर आपके करियर में पॉजिटिव ग्रोथ होंगे। अगर आपका पैसा कहीं पर अटक गया था, प्रमोशन अटक गया था, वो तो वो इस वक्त आ, मतलब एक पॉजिटिव मूवमेंट वहाँ पर आपको दिखाई देगा। ये एक परफेक्ट टाइम है जहाँ पर आप अपना करियर गोल सेट कर सकते हो। लॉन्ग टर्म में आपका फाइनेंशियल कोई भी अगर गोल है तो उसको इस वक्त आप लोग सेट कर सकते हो। अपने फाइनेंस के ऊपर आप लोग नज़र डाल सकते हो, कैसे अपने फाइनेंस को, कैसे अपने करियर को आप लोग इम्प्रूव कर सकते हैं। उसके लिए अगर आप लोग प्रॉपर डिसिप्लिन्ड वे में अगर प्रॉपर एक प्लान बनाएंगे, खुद डिसिप्लिन्ड रहेंगे, ऑर्गेनाइज्ड रहेंगे और हार्ड वर्क अगर आप लोग पुट करेंगे अपने daily work life, daily work routine पे, तो डेफिनेटली यहाँ पर आपका विश फुलफिलमेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। आपके करियर में उन्नति होगा, आपके फाइनेंस में इस वक्त सुधार आने के चांसेस है। बट क्योंकि देखो सैटर्न एक बाधकेश लॉर्ड है और साथ ही में इलेवेंथ हाउस जो है वो त्रिक हाउस होता है, वो highest of the Trik house. Sixth house से सिक्स्थ पोजीशन अगर आप लोग कैलकुलेट करो तो वो इलेवेंथ हाउस है, तो सिक्स्थ हाउस का हायर सेल्फ जो है वो इलेवेंथ हाउस है। तो इसका मतलब कोई भी अचीवमेंट अगर आपको पाना है, कोई भी गोल आपको आप सेट कर रहे हो, तो वो first of all realistic goal होना चाहिए। कोई अनरियलिस्टिक गोल अगर आप लोग करेंगे, क्योंकि इसका संभावना है राहु Pisces साइन पर एंटर करेंगे जहाँ पर आपका कल्पना शक्ति जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इमेजिनेशन पावर बढ़ने के वजह से यहाँ पर बहुत ज़्यादा होप्स, विशेस, डिज़ायर्स इस वक्त बढ़ेंगे। तो अगर आ, मतलब लाइक अनरियलिस्टिक डिज़ायर अगर इस वक्त आपके अंदर होंगे तो डेफिनेटली सैटर्न और केतु, क्योंकि केतु Virgo साइन पर है, तो सैटर्न एंड केतु दोनों मिलकर इस वक्त आपको हार्श तरीके से रियलिटी चेक इन करवाएंगे। But on the other hand अगर आप लोग बहुत ज़्यादा hard working, dedicated, loyal person हो, हमेशा अपने गोल के तरफ फोकस्ड रहकर प्रॉपर स्टेप्स अगर आप लोग ले रहे हो, तो डेफिनेटली यहाँ पर केतु एंड सैटर्न आपको रिजल्ट देंगे। हाँ, हो सकता है कि आपको इमीडिएट रिजल्ट मिले और ना तो थोड़ा सा आपको डिले होगा, बट रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा। तो इस तरफ आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अभी एक दूसरा चीज़ ये है कि आ, देखो, अगर सैटर्न को अगर आप लग्ना बना दो, क्योंकि इस इस पर्टिकुलर Video में हम लोग सैटर्न का जो गोचर है उसको हम लोग जज कर रहे हैं, तो अगर आप लोग सैटर्न को लग्ना बना दे तो सैटर्न से सेकंड पोजीशन पे राहु आएंगे, क्योंकि राहु थर्टीथ अक्टूबर को Pisces साइन पर एंटर कर कर चुके होंगे। तो राहु, क्योंकि उसका जो नेचर है वो एक्सपेंशन है, राहु बड़ा करता है चीज़ों को, एक्सपैंड करता है, राहु एक भोगकार का है। तो यहाँ पर नेचुरली आपका फाइनेंस में इस वक्त इम्प्रूव आने के इम्प्रूवमेंट होने के चांसेस है, मनी फ्लो में इम्प्रूवमेंट आएगा, but on the same time but at the same time क्या होगा कि आपका जो डिज़ायर है वो भी ज़्यादा बढ़ेगा। आप खुद भी अपने आप के ऊपर, अपने लग्जरी के ऊपर आप लोग खर्चा करना चाहेंगे, अपने लाइक अच्छा अच्छा खाना खाना पसंद करेंगे, आपका ओवरऑल जो डिज़ायर है वो बढ़ जाएगा इस वक्त। तो इस वक्त आपको बहुत ज़्यादा सावधानी से रहने की ज़रूरत है। वास्तविक ज़मीन पे आपको पैर रख कर फिर आपको स्टेप्स लेना है और प्लानिंग करना है, क्योंकि देखो Aquarius जो है वो एक आ, ऐसा साइन है जो दूसरों के ऊपर विजडम डालता है। जो अभी Aquarius जो है वो Pisces का हायर सेल्फ है। क्यों? क्योंकि Pisces अगर ट्वेल्थ हाउस में फॉल करता है तो Pisces से Pisces like twelfth house from Pisces जो है वो Aquarius साइन होता है।
तो इस वजह से Pisces का हायर सेल्फ इलेवेंथ हाउस है। तो यहाँ पर आपको समाज के लिए, दूसरों के लिए, सोसाइटी के लिए कुछ करना होता है, कोई कोई ना कोई सर्विस प्रोवाइड करना होता है। तो यहाँ पर अगर आप कोई भी गोल सेट कर रहे हो तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा मतलब सेल्फ सेंटर्ड गोल इस वक्त आप लोग सेट मत करो। कोई ऐसा गोल सेट करो जहाँ पर आपको तो फ़ायदा होगा ही, बट कुछ हद तक बाकियों का भी फ़ायदा होगा जो आपके आसपास रहते हैं। अब हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है कि वो समाज के लिए कुछ जाए, जाके खुद से कोई कोई काम करे या फिर कुछ करे, बट डेफिनेटली कोशिश कीजिए कि आप दूसरों को थोड़ा बहुत हेल्प करो। अगर किसी को सलाह की ज़रूरत है, आपकी कोई कनेक्शन की ज़रूरत है, आपकी कोई नॉलेज की ज़रूरत है, तो डेफिनेटली अगर आप कर सकते हो तो उनको हेल्प करो। अगर बहुत ज़्यादा सेल्फ सेंटर्ड बने रहेंगे तो यहाँ पर केतु बहुत ज़्यादा नाराज़ होंगे, सैटर्न भी बहुत ज़्यादा नाराज़ होंगे। क्योंकि देखो केतु Virgo साइन पर है। Virgo साइन क्या है? Virgo साइन जो है वो सिक्स्थ हाउस में फॉल करता है ओरिजिनल कालपुरुष कुंडली में, जो कि एनजीओस को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। Aquarius साइन भी दूसरों के लिए जो सर्विस प्रोवाइड होता है, लार्ज ऑर्गेनाइजेशंस होता है, उन चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर दोनों ही कहीं ना कहीं ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि आपको खुद के साथ साथ दूसरों को भी हेल्प करना है। तो यहाँ पर आप लोग डोनेशन वगैरह भी कर सकते हो ताकि सैटर्न एंड केतु आपको बहुत ज़ोर से ऐसे ग्रिप में ना पकड़ के रखे। उनको दिखाई देना चाहिए कि आप भी दूसरों के लिए कुछ काम कर रहे हो, ताकि वो आपको छूट दे कि आप अपने फ़ायदे के लिए भी कुछ काम कर पाए, ठीक है। तो ये काइंड ऑफ एक रेमेडी है जो मैंने आपको कहा। तो अगर आप ऐसा गोल सेट नहीं कर पा रहे हो जहाँ पर दूसरों का भी फ़ायदा है, तो कम से कम आप अपने मतलब जितना आप कर सकते हो दूसरों को हेल्प करने की कोशिश करो, और न तो डोनेशन करने की कोशिश करो अच्छे कॉज के लिए। अब अपने अपने कन्वीनियंस के हिसाब से डोनेट करो, ऐसा कोई नहीं है कि आपको इतना अमाउंट डोनेट करना है, नहीं, ऐसा नहीं है। अपने अपने कन्वीनियंस के हिसाब से डोनेट करो। और देखो क्योंकि Aquarius जो है लार्ज ऑर्गेनाइजेशंस को रिप्रेजेंट करता है, आ, जो कॉन्फ्रेंसेस होता है उनको रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पर आपको अपने करियर के लिए लार्ज ऑर्गेनाइजेशन में से अगर आप लोग ऑलरेडी काम करते हो तो नया लार्ज ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से आपको जॉब ऑफर आ सकता है। अगर आप लोग काम नहीं करते हो, अनएम्प्लॉयड हो, तो यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट के चांसेस आ सकते हैं। आ, साथ ही में यहाँ पर हो सकता है कि आपको कॉन्फ्रेंसेस ज्वाइन करना पड़े, अटेंड करना पड़े, चाहे आपकी मर्ज़ी हो चाहे आपकी मर्ज़ी ना हो, आपको अटेंड करना पड़ेगा। और देखेंगे कि पहले जब तक सैटर्न रेट्रोग्रेड मोशन पे थे तो अगर आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल में से काफ़ी सारे शेडी पीपल अगर चले गए हैं तो वो एक ब्लेसिंग है आपके लिए। और इस वक्त जो नए फ्रेंड सर्कल या फिर प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल के पास आप लोग मिलेंगे, जाएंगे, तो वो लोग आपसे उम्र में और न तो एक्सपीरियंस में न तो नॉलेज में बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, बहुत ज़्यादा बड़े होंगे आपसे, एल्डर होंगे। और आपके बड़े भाई बहन के वजह से भी आपको अपने करियर में सक्सेस मिल सकता है, अचीवमेंट मिल सकता है। अब हाँ, अगर किसी के बड़े भाई बहन के साथ ऑटोमेटिकली अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप उनसे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। डेफिनेटली ये एक जनरलाइज ट्रांजिट Prediction Video है, तो काफ़ी हद तक कुछ कुछ चीज़ें जो है वो डिफर होगा चार्ट टू चार्ट, ठीक है। तो बेसिकली जो एनर्जी है वो यही है। अभी हम लोग एसेंडेंट वाइज प्रेडिक्शन पर चलते हैं। तो अगर आपका असेंडेंट Aries यानी Mesh है तो सैटर्न आपके इलेवेंथ हाउस पर डायरेक्ट मोशन पर आ रहे हैं। तो डेफिनेटली ये एक बहुत ही अच्छा टाइम है जहाँ पर आप अपना करियर गोल सेट कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। आप अपने फाइनेंस को इस वक्त मैनेज कर सकते हो। अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हो, but still be very careful, क्योंकि कोई कोई इल्यूशन भी इस वक्त आ सकते हैं, because थर्टीथ अक्टूबर को राहु Pisces साइन पर एंटर करेंगे, तो इस वजह से कोई कुछ कुछ रैंडम एक्शंस लेने के टेंडेंसीज आ सकते हैं। तो be careful on that part. Otherwise अगर आप लोग सोच समझ करके कहीं पर इन्वेस्ट करेंगे तो मैक्सिमम चांसेस है कि आपको अच्छे रिजल्ट इस वक्त मिल सकते हैं। देखिए, अगर मान लीजिए कि आपका कोई बहुत टाइम से आपका प्रमोशन अटका हुआ है और आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड अगर प्रमोशन की तरफ इंडिकेशन दे रहा है तो डेफिनेटली इस वक्त आपको प्रमोशन मिलने के चांसेस है। करियर में अगर कोई भी प्रॉब्लम था तो अगर आपने उसको रिजॉल्व कर लिया है जब तक सैटर्न रेट्रोग्रेड मोशन पे थे, तो अब जो काम, जो मेहनत आपने पास्ट थ्री फोर मंथ्स में किया है उसका पॉजिटिव रिजल्ट इस वक्त आपको मिलेंगे, उसका पूरा पूरा चांसेस है। करियर में रिकॉग्निशन भी मिलने के चांसेस है। बट हाँ, देखिए इस वक्त न्यू नेटवर्क सर्कल आपके लाइफ में आ सकता है और जो नए लोग करियर के थ्रू आपके लाइफ में आएंगे वो लोग आइदर आपसे एज में बड़े होंगे, न तो नॉलेज में और न तो एक्सपीरियंस में आपसे बहुत ज़्यादा बड़े होंगे, तो वो लोग काफ़ी हद तक बहुत अच्छे होंगे। देखिए ये टाइम अपना लॉन्ग टर्म करियर गोल या फिर कोई भी विश फुलफिलमेंट अगर आपको करना है तो उसके लिए आपको प्रॉपर स्टेप्स लेने के लिए, प्रॉपर स्ट्रैटेजी बनाने के लिए ये टाइम बहुत ज़्यादा अच्छा है। बट देखिए क्योंकि केतु इस वक्त ट्रांजिट वाइज Virgo साइन पर है, थर्टीथ अक्टूबर में एंटर करेंगे, तो यहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा रियलिस्टिक गोल सेट करना पड़ेगा और रियलिस्टिक तरीके से आपको प्रॉपर स्ट्रैटेजी, प्रॉपर प्लान बनाकर आपको डिसिप्लिन्ड वे में आपको काम करते रहना पड़ेगा, तभी जाके जो गोल आप सेट करेंगे वो अचीव आप लोग कर पाएंगे। अदरवाइज अगर अनरियलिस्टिक गोल्स होंगे तो सैटर्न एंड केतु दोनों ही आपको रियल हार्श वे में रियलिटी चेक इन करवा सकते हैं, जो कि आप लोगों के लिए उतना फ़ायदेमंद नहीं होगा। डेफिनेटली अपने करियर के साथ साथ अपने आ, अपने खुद के कॉन्फिडेंस के ऊपर, अपने आप के ऊपर, अपने बॉडी के ऊपर भी आप लोग थोड़ा केयरफुल रहिए, थोड़ा आप लोग सेल्फ केयर कीजिए, नहीं तो प्रॉब्लम हो सकता है। और साथ ही में अगर देखिए, अगर आपको कोई आकर हेल्प मांगता है तो अगर ये पॉसिबल है तो आप ज़रूर उनको हेल्प कीजिए, क्योंकि Aquarius जो है वो एक सेल्फिश साइन नहीं है। Aquarius एक ऐसा साइन है जो दूसरों को विजडम देता है, दूसरों को हेल्प करता है। तो इसीलिए अगर आप लोग ऐसा दूसरों को हेल्प करेंगे अपने अपने कन्वीनियंस के हिसाब से तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर आप लोग डोनेशन भी करना चाहें तो अपने कन्वीनियंस के हिसाब से डोनेशन कर सकते हैं, उससे भी आपको काफ़ी अच्छा फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, ओवरऑल जो ये बात है वो यही है कि आपको सेल्फ सेंटर्ड नहीं होना है, आ, कुछ ऐसा काम करना है ताकि आपको और आपके आसपास में रहने वाले लोग दोनों को ही यहाँ पर फ़ायदा हो सके, तभी जाके आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और रियलिस्टिक तरीके से आपको प्रॉपर एफर्ट डालना है, प्रॉपर प्लान बनाना है और उसके हिसाब से काम करना है, तभी जाके आपको बहुत अच्छा सक्सेस मिल सकता है। ठीक है, और डेफिनेटली इस Video का जो एनालिसिस पार्ट है उसको आप लोग सुनिए, वहाँ पर मैंने और भी चीज़ों को एक्सप्लेन किया है, तो इससे आपको पूरा जो Saturn Direct होने का जो भी एनर्जीज है उसके बारे में पूरा पता चल जाएगा। ठीक है, तो I hope कि आप लोगों को मेरे Video पसंद आया है। अगर Video अच्छा लगा तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आपका Taurus असेंडेंट है तो डेफिनेटली Saturn आपके टेंथ हाउस पर Aquarius साइन पर डायरेक्ट मोशन पर आने वाले हैं। तो ये एक ऐसा टाइम है जहाँ पर आपको अपने कैरियर के तरफ बहुत ज़्यादा फोकस्ड होना पड़ेगा, कैरियर के प्रति आपको डिसिप्लिन्ड होना पड़ेगा, ऑर्गेनाइज्ड होना पड़ेगा। अगर कैरियर के लिए अगर कोई लॉन्ग टर्म गोल आप लोग सेट करना चाहते हो कि सपोज कि आप किसी कंपनी में काम करते हो, अभी आपका जो पोजीशन है वो मैनेजमेंट पोजीशन पे है और आप एकदम टॉप मोस्ट पोजीशन पे जाना चाहते हो, तो अभी ये टाइम है जहाँ पर आप लोग उस गोल को सेट कर सकते हो और उसके लिए कैसे आप उस मुकाम तक पहुँच सकते हैं उसके लिए प्रॉपर स्ट्रैटेजी इस वक्त आप लोग बना सकते हैं। और आ, उसके हिसाब से अगर आप लोग प्रॉपरली स्टेप्स लेते रहेंगे तो डेफिनेटली यहाँ पर काफ़ी सारे जो मैनेजमेंट है, काफ़ी सारे अलग-अलग मैनेजर्स से और काफ़ी अलग-अलग जो हायर लेवल पे जो लोग हैं, जो बॉसेस है, उनके साथ आपकी मुलाकात इस वक्त हो सकती है, जो आपको आगे चलकर मदद कर सकते हैं आपके कैरियर में आपको आगे बढ़ने के लिए। ठीक है, साथ ही में इस वक्त आपको अपने करियर के लिए अगर कोई कॉन्फ्रेंस अगर अटेंड करना पड़ता है तो डेफिनेटली आप उसको मना मत कीजिए, क्योंकि कॉन्फ्रेंस में जाते हैं, क्योंकि देखो Aquarius जो है वो कॉन्फ्रेंसेस को, लार्ज ग्रुप सेटिंग को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर किसी भी लाइक बहुत बड़े कंपनी से आपको जॉब अपॉर्चुनिटी आता है या फिर आपको कॉन्फ्रेंस के लिए कहीं पर भेजा जाता है तो डेफिनेटली उन उस कॉन्फ्रेंस को आप लोग अटेंड करो, उस लाइक ऑब्वियसली चेक करो कि वो कंपनी अच्छा है कि नहीं है, आपका करंट जो कंपनी में जो आपका स्टेटस है, जो पोजीशन है, जो काम है, उसके उससे ज़्यादा आपको ऑफ़र किया जा रहा है कि नहीं। अगर ऐसा है तो डेफिनेटली उस नए काम को आप लोग चुनो, इससे आपको फ़ायदा होगा। एट द सेम टाइम अगर आपके करियर में कोई भी खामी रह गया है तो इस वक्त ये परफेक्ट टाइम है जहाँ पर आप लोग उन खामियों को पूरा कर सकते हो, क्योंकि अभी सैटर्न का जो एकदम जो फोकस है वो पूरा आपके टेंथ हाउस पे ही है। पहले जब रेट्रोग्रेड मोशन पे थे तब आपके लाइक नाइन्थ हाउस यानी आपके Capricorn साइन पे था, पर अभी जो है वो आपके डायरेक्ट टेन टेंथ हाउस पर ही सैटर्न का एकदम अटमोस्ट फोकस रहेगा। तो इस वजह से करियर रिलेटेड जितने भी चीज़ें हैं उसको, उसमें अगर कोई भी सुधार चा, चाहते हो या फिर बदलाव चाहते हो या फिर आपको प्रमोशन चाहिए, रिकॉग्निशन चाहिए, वो उन सभी सेक्शन में आपको बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट इस वक्त मिल सकता है, बट आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा। इस वक्त करियर की वजह से आपको आइदर किसी एमएनसी कंपनी से जॉब अपॉर्चुनिटी आ सकता है, ना तो फॉरेन लैंड ट्रैवल करना पड़ सकता है, और ना तो फॉरेन किसी कंपनी के तरफ से या फिर फॉरेन किसी लाइक क्लाइंट के साथ आपको डीलिंग करना पड़ सकता है इस वक्त। और इस वक्त आपको अपने पूरे फैमिली के ऊपर और अपने करियर के ऊपर दोनों के प्रति ही आपको प्रॉपर बैलेंस बना के आपको चलना पड़ेगा, क्योंकि सैटर्न का जो सेवेंथ एस्पेक्ट है वो आपके आपके फोर्थ हाउस पे जाएगा टेंथ हाउस से। तो इस वजह से आपको अपने परिवार के प्रति भी ड्यूटी कम ड्यूटी निभाना पड़ेगा, कमिटेड होना पड़ेगा और अपने करियर के प्रति भी आपको होना पड़ेगा। और ये एक परफेक्ट टाइम है, अगर आपके रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम चल रहा था तो इस वक्त किस तरह से आप अपने रिलेशनशिप को सुधार सकते हैं, किस तरह से आप अपने बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं, अगर बिजनेस पार्टनरशिप में कोई प्रॉब्लम था तो उसको भी कि, किस तरह से रिजॉल्व कर सकते हैं, इन सभी चीज़ों के लिए ये एक परफेक्ट टाइम है, क्योंकि सैटर्न का जो टेंथ एस्पेक्ट है वो आपके सेवेंथ हाउस पे है, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को मेरे ये Video एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आपका Gemini एसेंडेंट है तो सैटर्न आपके नाइन्थ हाउस पर Aquarius साइन पर transit I mean direct motion पर आ रहे हैं। तो ये एक परफेक्ट टाइम है। अगर आप लोग किसी एचआर या फिर मैनेजमेंट पोजीशन पे हो तो यहाँ पर आप लोगों का टाइम अच्छा होने वाला है, क्योंकि ninth house HR and management position को भी रिप्रेजेंट करता है। अगर आप लोग कंसल्टिंग, एडवाइजिंग, गाइडिंग, टीचिंग या फिर पब्लिशिंग टाइप का कोई भी काम करते हो या फिर इसके साथ कनेक्टेड कोई काम करते हो, डेफिनेटली ये टाइम आप लोगों को बहुत ही अच्छा रिजल्ट देने वाला है। ओके, साथ ही में देखिए, अगर आप लोग पढ़ाई में हो, पढ़ाई करते हो तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको कोई अच्छा गुरु मिल सकता है। हाँ, वो गुरु स्ट्रिक्ट होंगे बट वो आपको सही गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे। अगर वो स्ट्रिक्ट है भी तो वो इसलिए है ताकि आपको अच्छी तरीके से वो ट्रेन कर पाए, वो आपको फ्यूचर के लिए बहुत अच्छी तरीके से लाइक तैयार करना चाहते हैं, इसी वजह से वो आपके साथ स्ट्रिक्ट बिहेवियर करेंगे। बट ओवरऑल ये आपके एडुकेशन में भी एक अच्छा रिजल्ट लेके आएंगे। और अगर आप लोग अपने एडुकेशन के लिए किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पर ट्रैवलिंग कर रहे हो तो देखिए कुछ डिले हो सकता है, क्योंकि सैटर्न थोड़ा सा मतलब सैटर्न डिले को रिप्रेजेंट करता है तो डिले हो सकता है, बट श्योरली वो हो जाएगा। अगर आपके चार्ट में अगर ट्रैवलिंग का कोई इंडिकेशन है इस वक्त तो डेफिनेटली आप लोग ट्रैवल कर पाएंगे, ठीक है। अभी educational achievement and career achievement के भी चांसेस है, क्योंकि देखो सैटर्न जो है वो आपके नाइन्थ हाउस के रूलर है, वो आपके नाइन्थ हाउस में है और सैटर्न का जो Aquarius जो प्लेसमेंट है वो मूल त्रिकोण प्लेसमेंट है, तो ये इटसेल्फ एक धन योगा, यहाँ पर एक राजयोगा बन रहा है। तो इस वजह से अगर आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड भी पॉजिटिव रिजल्ट की तरफ इंडिकेशन दे रहे हैं तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा करियर प्रोग्रेस भी मिलेगा। और अगर आप लोग एडुकेशनल फील्ड में हो तो एडुकेशन में भी आपको एडुकेशनल अचीवमेंट मिलेगा, ठीक है। <clears throat> इस वक्त अगर आप लोग कुछ सीखना चाहते हो, कोई नया काम करना चाहते हो, डेफिनेटली आप लोग कर सकते हो, बट आपको बहुत ही सोच समझ करके प्रैक्टिकल आपको स्ट्रेटेजी बनाना पड़ेगा और उसके हिसाब से प्रॉपर डिसिप्लिन वे में आपको काम करना पड़ेगा। देखो हार्डवर्क बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सैटर्न का जो थर्ड एस्पेक्ट है ना वो आपके इलेवेंथ हाउस पे रहेगा और सैटर्न का सेवेंथ एस्पेक्ट आपके थर्ड हाउस पे रहेगा। तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल आपको प्रॉपर स्ट्रैटेजी बना के आपको मेहनत करना पड़ेगा, एफर्ट डालना पड़ेगा, तब जाके आपको प्रॉपर अचीवमेंट मिलेंगे, नहीं तो नहीं होगा। और क्योंकि सैटर्न का थर्ड एस्पेक्ट आपके इलेवेंथ हाउस में है तो अचीवमेंट में थोड़ा सा डिले हो सकता है, बट होगा अगर आपने प्रॉपर स्टेप्स लिए, प्रॉपर अगर काम किया है, प्रॉपरली मेहनत किया है तो डेफिनेटली होगा। और आपका इस वक्त प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल में बहुत ही ओल्ड इंसान इस वक्त आपके लाइफ में आएंगे। लाइक फॉर एग्जांपल कि आइदर वो लोग एज में आपसे बड़े होंगे, नहीं तो उनका जो बिहेवियर होगा वो बहुत ज़्यादा मैच्योर होगा, उनका नॉलेज बहुत ज़्यादा मतलब अच्छा होगा, आपसे ज़्यादा होगा, और नहीं तो वो लोग वर्क में आपके स्पेसिफिक वर्क फील्ड में बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड होंगे। तो इस वजह से ऐसे लोगों के साथ आपकी मुलाकात होगी। करियर में आपको क्या करना पड़ेगा कि काफ़ी सारे कॉन्फ्रेंसेस आपको कॉन्फ्रेंसेस में जाना पड़ेगा, एडुकेशन में भी आपको कॉन्फ्रेंसेस में जाना पड़ेगा। वहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे मेंटोर्स इस वक्त मिल सकते हैं जो आपको अपने करियर में या फिर आपके एडुकेशन में काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प करेंगे, सपोर्ट करेंगे, ठीक है। तो देखो ओवरऑल जो है ये टाइम आपको अच्छा रिजल्ट देगा, बस आपको मेहनत प्रॉपर तरीके से करने की ज़रूरत है, that's it. तो आ, मैं आपको हाईली रिकमेंड करती हूँ कि इस Video का जो एनालिसिस पार्ट है उसको भी एक बार आप लोग सुन लीजिए। मैंने और भी काफ़ी चीज़ों के बारे में वहाँ पर एक्सप्लेन किया है, एक छोटा छोटा रेमेडियल पार्ट भी मैंने वहाँ पर कहा है, तो आप लोग उस पार्ट को भी देख लीजिए ताकि आपको इस Saturn Direct होने का ये जो ट्रांजिट है उसके बारे में पूरा आपको लाइक पूरा जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको मिल सके, ठीक है। तो अगर आप लोगों को मेरे Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आपका Cancer असेंडेंट है तो सैटर्न आपके एट्थ हाउस पर डायरेक्ट मोशन पर Aquarius साइन पर आने वाले हैं। तो ये एक परफेक्ट टाइम है अगर आप लोग कोई भी finance, tax related, finance related, law, या फिर आप लोग हीलिंग इंडस्ट्री के साथ कनेक्टेड हो, मेडिकल, फार्मास्यूटिकल या फिर केमिकल, हिस्ट्री या फिर archaeology, mining field, gas and oil, अगर इस टाइप का कोई भी इंडस्ट्री के साथ आप लोग कनेक्टेड हो या फिर ऑकल्ट एंड मिस्टिकल नॉलेज के साथ कनेक्टेड हो, अगर इन इन सब चीज़ों के रिलेटेड पढ़ाई कर रहे हो या फिर काम करते हो, इन सभी सेक्शंस में सैटर्न आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देंगे। ये एक परफेक्ट टाइम है जहाँ पर आप लोगों को इन सारी सेक्टर्स में प्रॉपर ग्रोथ दिखाई देंगे। आपको कोई अच्छा लाइक गुरु या फिर मेंटोर मिल सकता है, तो ये सब चीज़ें इस वक्त होंगे। एट द सेम टाइम अगर इस इन सेक्शंस में अगर कोई भी प्रॉब्लम है जो शायद आपने फिगर आउट किया है जब सैटर्न रेट्रोग्रेड मोशन पे थे, तो ये एक परफेक्ट टाइम है जहाँ पर आप लोग प्रॉपर प्लान बनाकर, प्रॉपर स्ट्रैटेजी बना के अपने अपने सेक्शंस में जो भी आपको गलतियाँ दिखाई दे रही है उसको प्रॉपर तरीके से आप लोग उन गलतियों को सुधार सकते हो। और जब आप ऐसा कर लोगे तब आपको सैटर्न बहुत ही अच्छा रिजल्ट देंगे। क्योंकि देखो सैटर्न के पोजीशन के हिसाब से अगर आप लोग चेक करो तो केतु का जो पोजीशन है वो सिक्स्थ हाउस में फॉल, आई मीन वो एट्थ हाउस में फॉल करता है सैटर्न से। केतु से सैटर्न जो है वो सिक्स्थ पोजीशन पे है, ठीक है। तो यहाँ पर हार्ड वर्क एंड रियलिस्टिक तरीके से, प्रॉपर तरीके से स्टेप्स लेना, ऑर्गेनाइज्ड एंड डिसिप्लिन्ड वे में स्टेप्स लेना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नहीं तो गड़बड़ होगा। और अगर मान लीजिए कि क्योंकि देखो एट्थ हाउस जो है वो इन्वेस्टमेंट को भी रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पर हो सकता है कि आप लोग आप लोग कहीं पर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहोगे, तो अगर इन्वेस्टमेंट चाहते हो तो बहुत ही सोच समझ करके प्रॉपर इन्फॉर्मेशन लेकर आप लोग इन्वेस्ट करो, चांसेस है कि आप लोगों को इन्वेस्टमेंट का प्रॉपर अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। और यहाँ पर देखो इन लॉस के साथ थोड़ा बहुत अप्स एंड डाउन्स हो सकते हैं, बट वो अप्स एंड डाउन्स उतना ख़राब अप्स एंड डाउन्स नहीं होगा। अगर आपकी कोई गलती नहीं है तो डेफिनेटली इस वक्त जो भी प्रॉब्लम्स आप लोग फेस करेंगे वो अल्टीमेटली आपके फेवर में जाएगा, वो रिजॉल्व हो जाएंगे। बट डेफिनेटली आपको चेक करना पड़ेगा कि गलती यहाँ पर आपकी है भी या नहीं। अगर आपकी गलती है तो यहाँ पर आपको कोई ना कोई भरपाई करना पड़ेगा, आपको उसके लिए मतलब उस गलती को आ, किस तरीके से आप लोग उसको ठीक कर सको उसके लिए आपको मेहनत सैटर्न ज़रूर करवाएंगे। पर अगर आपकी गलती नहीं है तो देखो सैटर्न एट्थ हाउस के रूलर है, सैटर्न एट्थ हाउस में ही है, तो ये एक विपरीत राजयोगा है। तो कोई भी स्कैंडल हुआ है या फिर कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी ऑब्स्टिकल आया है तो उसको ओवरकम करने के बाद आपको प्रॉपर अचीवमेंट एंड सक्सेस मिलेगा, आप विक्टोरियस बनेंगे। तो ये एक योगा है। करियर में थोड़े बहुत ऑब्स्टिकल आ सकते हैं क्योंकि सैटर्न का थर्ड एस्पेक्ट आपके करियर में है, तो आइदर आपके करियर में ऑब्स्टिकल आएंगे और अगर ऑब्स्टिकल आ रहा है आपके करियर में तो समझना पड़ेगा कि आपके करियर सेक्शन में कुछ एक गड़बड़ है जिसके तरफ सैटर्न आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखो ये इस इस जगह पे फोकस करो, ये प्रॉब्लम है। और अगर और उस वजह से कुछ कुछ डिलेज हो सकता है, और नहीं तो जनरली क्या होगा कि सैटर्न लॉन्ग आवर्स तक आपको काम करवाएंगे।
ताकि सैटर्न इन फ्यूचर आपको अच्छा रिजल्ट दे सके। तो यहाँ पर कभी कुछ भी आपके साथ यहाँ पर हो रहा है तो आपको थोड़ा समझना पड़ेगा कि यहाँ पर सैटर्न आपको किस चीज़ की तरफ फोकस करने करवाने की कोशिश करवा रहे हैं और उसके पीछे का कारण क्या हो सकता है। तभी जाके आप अगर मेन प्रॉब्लम को अगर आप लोग सॉल्व कर देंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा ऑब्स्टिकल का सामना नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। आ, इस वक्त करियर की वजह से आपको रिसर्च करने की ज़रूरत पड़ सकता है, क्योंकि सैटर्न आपके एट्थ हाउस के रूलर है, सैटर्न का थर्ड एस्पेक्ट आपके टेंथ हाउस में है। तो अगर नेचुरली आप लोग रिसर्च ओरिएंटेड काम करते हो तो ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। पर अगर वैसा नहीं है तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको आइदर बहुत ज़्यादा डेटा देखना पड़ेगा, ना तो डिटेल्स में जाना पड़ेगा, ना तो रिसर्च करना पड़ेगा इन्फॉर्मेशन, और ना तो confidential data, secret data, information के साथ आपको डीलिंग करना पड़ेगा। तो ये सब चीज़ें हो सकता है। ओवरऑल यहाँ पर आपको अपने फैमिली फैमिली मेम्बर्स के हेल्थ की तरफ भी आपको थोड़ा बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। तो ओवरऑल ये टाइम देखो आप लोगों के लिए अच्छा ही होगा, बट अगर प्रॉब्लम है आपके लाइफ में, आपके पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ है, लाइफ में कहीं पर भी थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है तो सैटर्न उसको इस वक्त रेक्टिफाई करवाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अदरवाइज़ कोई और प्रॉब्लम अगर है तो वो डेफिनेटली आपके करंट महादशा लॉर्ड या फिर अंतर्दशा लॉर्ड के साथ कनेक्टेड है, तो आपको उन चीज़ों की तरफ थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। तो I hope कि आप लोगों को मेरे Video एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आपका असेंडेंट LEO यानी Singh है तो सैटर्न आपके सेवेंथ हाउस Aquarius साइन पर डायरेक्ट मोशन पर आ रहे हैं। तो अगर आपके रिलेशनशिप में या फिर बिजनेस में या फिर बिजनेस पार्टनरशिप में अगर कोई भी प्रॉब्लम हो रहा था तो इस वक्त आप लोग प्रॉपर स्टेप्स लेकर उन प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व कर सकते हैं। सभी आपके बिजनेस में एक पॉजिटिव डायरेक्शन इस वक्त आपको दिखाई देगा। अगर आप लोग अपने बिजनेस में कुछ नया काम करना चाहते हो और काफ़ी टाइम से वो अटका पड़ा हुआ है या फिर डिलेज हो रहा है, तो इस वक्त उन डिलेज में से रेस्ट्रिक्शन जो भी था सैटर्न ने पुट किया था इससे पहले, वो इस वक्त हटने के चांसेस है। ऑब्वियसली आपको ये चेक करना पड़ेगा कि पहले जो डिले आ रहा था वो किस वजह से आ रहा था। अगर आपने वो प्रॉब्लम फिगर आउट करके अगर उसको सॉल्व कर लिया है तो वो रेस्ट्रिक्शंस सैटर्न हट, हटा देंगे, ताकि सैटर्न आपको काइंड ऑफ बचाने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर। बट अगर आपने उसको फिर भी लाइक प्रॉपर तरीके से रेक्टिफाई नहीं किया है तो अभी भी कुछ कुछ केसेस में थोड़े बहुत डिलेज, थोड़े बहुत ऑब्स्टिकल्स आ सकते हैं, क्योंकि सैटर्न आपके सिक्स्थ हाउस के भी रूलर है जो कि सेवेंथ हाउस में है। तो बिजनेस में अगर कॉन्ट्रैक्ट आप लोग साइन कर रहे हो या फिर कुछ प्रॉब्लम पहले से ही चल रहा था वो पूरी तरह से रिजॉल्व नहीं हुआ है, तो बी केयरफुल, उसको रिजॉल्व करने की तरफ प्रॉपर स्टेप्स आप लोग लीजिए।
पहले अगर डिले हो रहा था तो इस वक्त वो डिले काफ़ी हद तक कम हो जाएगा और थोड़ा जो चीज़ें हैं वो फास्ट फास्ट मूव होने लगेगा, क्योंकि सैटर्न इस वक्त डायरेक्ट मोशन पे है। ओके, प्रॉपर स्टेप्स आप लोग ले पाएंगे, चाहे वो मैरिज में हो, चाहे वो रिलेशनशिप में हो, चाहे वो आपका बिजनेस में क्यों ना हो। ओके, अभी देखो सैटर्न का जो थर्ड एस्पेक्ट है ना वो आपके नाइन्थ हाउस पे है, तो इस वजह से क्या हो सकता है, तो इस वजह से आप लोग किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पर ट्रैवलिंग कर सकते हो। और यहाँ पर अगर आप लोगों को अपने करियर में, अपने बिजनेस में कोई कोई भी नया कुछ गोल सेट करना है तो ये एक परफेक्ट टाइम है। यहाँ पर आपको अपने खुद के हेल्थ की तरफ और अपने जितने भी एस्पेक्ट, आपका जो भी पर्सनल लाइफ है, प्रोफेशनल लाइफ में लाइफ है, उन सभी सेक्शंस में आपको प्रॉपरली कमिटेड होना पड़ेगा। प्रॉपरली उन सभी चीज़ों की तरफ आपको आपका जो भी ड्यूटी है उसको आपको निभाना पड़ेगा, क्योंकि सैटर्न का जो सेवेंथ एस्पेक्ट है वो डायरेक्टली आपके लग्ना पे है और असेंडेंट जो है वो हमारा मतलब वो हम है, वो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है। ऑलमोस्ट सभी चीज़ों चीज़ें जो है वो हमारे लग्ना के साथ कनेक्टेड है। तो इस वजह से आपको हर एक सेक्शन में बहुत ज़्यादा ड्यूटीफुल होना पड़ेगा और कमिटेड होना पड़ेगा और प्रॉपर आपको काम करना पड़ेगा, नहीं तो प्रॉब्लम हो सकता है। और अपने हेल्थ की तरफ भी आप लोग बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिए, उससे क्या होगा कि आपका नॉट ओनली कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा बट आपका जो नेम फेम रिकग्निशन है वो भी बढ़ेगा। क्लाइंट्स के साथ आपका जो रिलेशन है उसमें भी इम्प्रूवमेंट आने के चांसेस है, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को मेरे वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर आप लोगों ने इस वीडियो का एनालिसिस पार्ट नहीं देखा है तो डेफिनेटली इस वीडियो का जो एनालिसिस पार्ट है उसको सुन लीजिए। उसमें मैंने काफ़ी कुछ चीज़ें मैंने मेंशन किया है। इससे आपको इस सैटर्न डायरेक्ट होने की वजह से क्या-क्या जो क्या-क्या हो सकता है उसके बारे में आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। ओके, तो डेफिनेटली अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट कर लीजिए, कमेंट कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आपका असेंडेंट Virgo यानी कन्या है तो सैटर्न आपके सिक्स्थ हाउस पर Aquarius साइन पर डायरेक्ट मोशन पर आने वाले हैं। तो देखिए ये एक परफेक्ट टाइम है जहाँ पर आप लोगों को अपने हेल्थ के प्रति और अपने daily work life, daily work routine, अपने करियर के अंदर प्रॉपर रूल्स, प्रॉपर रेगुलेशन के साथ आपको काम करने की ज़रूरत है और अपने हेल्थ की तरफ टेक केयर करने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, क्योंकि देखो थर्टीथ अक्टूबर को केतु आपके लग्ना पर ट्रांजिट करेंगे और केतु के पोजीशन से सिक्स्थ हाउस पे जो है वो सैटर्न का ये डायरेक्ट मोशन पे सैटर्न आ रहे हैं। तो इस वजह से सबसे पहले आपको डिसिप्लिन्ड एंड ऑर्गेनाइज्ड वे में अपने daily work life, daily work routine में आपको काम करना पड़ेगा, बिहेव करना पड़ेगा और एक्शंस लेने पड़ेंगे। अदरवाइज क्योंकि सैटर्न आपके सिक्स्थ हाउस के रूलर है और सैटर्न आपके सिक्स्थ हाउस पर ही है ट्रांजिट वाइज, तो ये एक विपरीत राजयोग यहाँ पर बना रहे हैं।
इसका मतलब है पहले कोई ना कोई ऑब्स्टिकल आएंगे, पहले कोई ना कोई प्रॉब्लम आएंगे, और अगर उसमें आपकी कोई गलती नहीं है तो आप आप विक्टोरियस हो जाएंगे। लाइक जो भी नेगेटिव सिचुएशन है वो पॉजिटिव हो जाएंगे आपके लिए। बट सपोज़ कि आप लोगों ने कोई गड़बड़ की है और उसके वजह से कोई प्रॉब्लम हुआ है, तो डेफिनेटली वहाँ पर आपको उसका जो भी मतलब लाइक जो भी लाइक आपको उसके लिए जो भी प्रॉब्लम्स है उसका आपको सामना करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा सावधान होने की ज़रूरत है और अपने हेल्थ के प्रति भी आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि सैटर्न आपके सिक्स्थ हाउस में है तो डेफिनेटली वो लॉन्ग आवर्स तक आपको काम करवाएंगे, तो उसके वजह से आपका हेल्थ सेक्रीफाइस हो सकता है। तो यहाँ पर आपको एक बैलेंस बनाना पड़ेगा। और यहाँ पर क्या है कि अगर मान लीजिए कि बहुत मतलब पहले का कोई अगर बीमारी है तो वो इस वक्त सरफेस लेवल पे आ सकता है और उसमें हीलिंग आने के चांसेस है। क्यों? क्योंकि सैटर्न इस वक्त आपको हीलिंग की तरफ लेके जाएंगे। सैटर्न इस वक्त आपको अपने हेल्थ की तरफ ध्यान देने के लिए मजबूर करेंगे अगर आप अपने हेल्थ की तरफ केयरफुल नहीं हो तो। क्योंकि सैटर्न जब तक रेट्रोग्रेड मोशन पे थे तो सैटर्न का जो दृष्टि था, जो मेन फोकस था, वो आपके फिफ्थ हाउस के प्रति था। पर सैटर्न जैसे ही आपके मतलब डायरेक्ट मोशन पे आ जाएंगे तो सैटर्न का पहला जो कॉन्सेंट्रेटेड फोकस होगा वो सैटर्न जिस हाउस में है उस हाउस के तरफ होगा। तो सिक्स्थ हाउस आपके हेल्थ को, इलनेसेस को, डिजीजेस को भी रिप्रेजेंट करता है और साथ ही में वो आपके कैरियर, आपके वर्क लाइफ को भी रिप्रेजेंट करता है। तो ये दोनों चीज़ आपका मेन प्रायोरिटी हो जाएगा। और इस वक्त देखो एनिमीज़ आ सकते हैं, पर जो भी एनिमीज़ आएंगे उसका आप लोग सामना कर पाएंगे, क्योंकि इस वक्त आपका सिक्स्थ हाउस बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। सैटर्न आपके सिक्स्थ हाउस में सैटर्न के मूल त्रिकोण पोजीशन पे है। Daily work life, daily work routine में कुछ फॉरेन लैंड ट्रैवल का मौका आपको आ सकता है, पर फॉरेन लैंड ट्रैवल हर किसी को नहीं होगा, क्योंकि उसके लिए आपके चार्ट में भी प्रॉपर योगा, प्रॉपर कॉम्बिनेशन होने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ हो सकता है कि किसी एमएनसी कंपनी से आपको नया जॉब अपॉर्चुनिटी आ सकता है, और नहीं तो शॉर्ट डिस्टेंस किसी प्लेस पर आपको ट्रैवल करना पड़ सकता है। तो वो डिपेंड करेगा आपके चार्ट के ऊपर। और यहाँ पर आपको अपने कम्युनिकेशन के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। अगर कम्युनिकेशन पे आप लोगों ने ध्यान दिया प्रॉपर अपने आ, अपने गोल्स के प्रति, अगर आप लोग कोई भी नया गोल, करियर गोल अचीव करना चाहते हैं तो वो करियर गोल आप लोग सेट कीजिए। वो डेफिनेटली रियलिस्टिक गोल होना चाहिए, नहीं तो प्रॉब्लम होगा। अगर उस चीज़ की तरफ आपको जो भी प्लान्स, जो भी एक्शन लेने की ज़रूरत है, अगर वो आप लोगों ने इस वक्त से लेना शुरू कर दिया तो आगे चलकर सैटर्न पूरा पूरी तरीके से आपको हेल्प करेंगे उन सभी गोल्स को अचीव करने के लिए, ठीक है। अदरवाइज देखो किसी किसी इंसान के लिए ये एक इंडिकेशन हो सकता है कि इस वक्त आपका जॉब में टर्मिनेशन भी हो सकता है, तो ये एक नेगेटिव प्रेडिक्शन है, बट हर किसी के लिए नहीं होगा। अगर आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड अगर जॉब में ले ऑफ या फिर ट्रांस या फिर टर्मिनेशन होगा, ऐसा अगर इंडिकेशन दे रहा है, तभी ये जो सैटर्न का ये जो सिक्स्थ हाउस में सैटर्न डायरेक्ट मोशन पे आ रहे हैं, तो ये जो लाइक इवेंट है वो उस टर्मिनेशन की तरफ एक लाइक वो एक इंडिकेशन है, एक्चुअली ट्रिगर पॉइंट हो सकता है। तो आपको थोड़ा केयरफुली काम करना है। ओके, इस Video का जो एनालिसिस पार्ट है उसको डेफिनेटली आप लोग सुनिए, इससे आपको फ़ायदा होगा। और अगर आप लोगों को रेमेडी करना है तो देखिए रेमेडी के लिए आप लोग गणेश जी की पूजा कर सकते हो और आ, साथ ही में आप लोग सैटर्न का जो बीज मंत्र है वो आप लोग जाप कर सकते हो। और अपने घर का जो वेस्ट डायरेक्शन है उसको आप लोग क्लीन रखिए, साफ़ सुथरा रखिए, ऑर्गेनाइज्ड रखिए। और अगर सभी मतलब प्लैनेट्स का अगर कोई एक सोल्यूशन अगर आपको चाहिए तो वो हनुमान पूजा आप लोग कर सकते हो, क्योंकि भगवान हनुमान एक ऐसे भगवान है, अगर उनको आप लोग पूजा करते हो तो नवग्रह उससे खुश होते हैं। ठीक है, तो आप लोग ये सब कर सकते हो, इससे थोड़ा आपको हेल्प मिल सकता है। तो I hope कि आप लोगों को मेरे Video अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आपका असेंडेंट Libra यानी तुला है तो Aquarius आपके फिफ्थ हाउस पर फॉल करता है, यानी सैटर्न आपके फिफ्थ हाउस पर डायरेक्ट मोशन पर आ रहे हैं। तो देखिए सैटर्न आप लोगों के लिए एक योगा कारक का प्लेनेट है और सैटर्न आपके फिफ्थ हाउस पर अपने मूल त्रिकोण साइन पे डायरेक्ट मोशन पे है। तो डेफिनेटली अगर आप लोग एडुकेशन आई मीन अगर आप लोग पढ़ाई करते हो, एडुकेशनल फील्ड में हो, तो डेफिनेटली ये टाइम आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है, एडुकेशनल अचीवमेंट के लिए अच्छा है। अगर आप लोग कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में हिस्सा ले रहे हो तो डेफिनेटली सैटर्न का ये पोजीशन आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, सपोर्ट करेंगे। आ, अगर आपका बच्चा जो है वो पढ़ाई करता है तो उनके लिए भी ये टाइम बहुत ही अच्छा है। अगर आप लोग कुछ नया स्किल सीखना चाहते हो या फिर कोई टेक्नोलॉजिकल स्किल आप लोग प्रैक्टिस करना चाहते हो, सीखना चाहते हो, ये टाइम अच्छा है। अगर आप लोग नेचुरली फाइनेंशियल सेक्टर में काम करते हो या फिर आप लोग शेयर मार्केट, बिटकॉइन, इन सभी सेक्शंस में काम करते हो, या फिर आप लोग कंसल्टिंग, एडवाइजिंग, गाइडिंग, इन सभी के साथ कनेक्टेड कोई काम करते हो तो सैटर्न आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेंगे। देखिए यहाँ पर सैटर्न का जो थर्ड एस्पेक्ट है ना वो आपके सेवेंथ हाउस पर है। तो यहाँ पर आपको अपने रिलेशनशिप में और आपके बिजनेस में और आपके मैरिज लाइफ में बहुत ज़्यादा आपको एफर्ट डालने की ज़रूरत पड़ेगा। और सैटर्न इस वक्त आपको सही रास्ता भी दिखाएंगे ताकि आप लोग अपने बिजनेस, पार्टनरशिप, मैरिज, रिलेशनशिप, इन सभी सेक्शंस में आप लोग जो भी नेसेसरी एक्शन है उसको आप लोग प्रॉपरली ले पाए। अगर बिजनेस करते हैं आप लोग और कुछ नया आप लोग करना चाहते हो, कोई नया इन्वेस्टमेंट आप लोग करना चाहते हो तो आप लोग कर सकते हो, बट थोड़ा सा आप लोग जानकारी ले लीजिए, इन्फॉर्मेशन गैदर कीजिए, थोड़ा जानबूझ के उसके बाद आप लोग इन्वेस्ट कीजिए, अदरवाइज प्रॉब्लम हो सकता है। ठीक है, क्योंकि सैटर्न का जो थर्ड एस्पेक्ट है ना वो कार्मिक एस्पेक्ट होता है। तो अगर आपका जो होप है, जो विश है, डिज़ायर है, अगर वो अनरियलिस्टिक है, जो भी काम आप करना चाहते हो अगर वो अनरियलिस्टिक है या फिर प्रॉपर तरीके से प्लान्ड नहीं है तो वहाँ पर प्रॉब्लम आपको हो सकता है। तो इन सेक्शंस में आपको देखना पड़ेगा, थोड़ा सोच समझ करके काम करना पड़ेगा। सैटर्न का सेवेंथ एस्पेक्ट आपके eleventh house of gains, network circle, achievement पे है, तो इस वक्त करियर अचीवमेंट हो सकता है, या फिर एटलीस्ट कोई प्रमोशन नहीं हुआ तो रिकॉग्निशन आपको मिल सकता है, आपके हायर बॉसेस एंड अथॉरिटीज़ की तरफ से आपको सपोर्ट मिल सकता है। प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल के प्रति इस वक्त आपको थोड़ा बहुत सेक्रीफिशियल होना पड़ेगा। अगर आपको आप आ, इस वक्त देखेंगे कि आपका जो प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल है या फिर बड़े भाई बहन है, वो लोग आपसे मदद कोई हेल्प मांग सकते हैं, कोई मदद मांग सकते हैं, तो अगर आप उनको हेल्प कर सकते हो तो डेफिनेटली कीजिए, उससे आपका फ़ायदा होगा। और अगर आपका कहीं पर पैसा अटका हुआ है या फिर कुछ हुआ है तो उसमें आपको पॉजिटिव ग्रोथ दिखाई दे सकता है। आपको ओवरऑल आपके कम्युनिकेशन के ऊपर और अपने फाइनेंस की तरफ थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। अपार्ट फ्रॉम that मुझे लगता है कि मैक्सिमम जो चीज़ें हैं वो अच्छा ही है। करियर में आपको आ, कोई नया एमएनसी से जॉब अपॉर्चुनिटी आ सकता है, और न तो आ, इस वक्त आपको काफ़ी सारे कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करना पड़ेगा। चाहे आप लोग पढ़ाई करते हो, चाहे आप लोग एजुकेशनल फील्ड में हो, आप लोग देखेंगे कि काफ़ी सारे कॉन्फ्रेंसेस आप लोग मतलब उन कॉन्फ्रेंस आपको अटेंड करना पड़ेगा, और उससे जो प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल, जो न्यू कनेक्शंस आएंगे, वो लोग आपसे आइदर एज में बड़े होंगे, न तो उम, न तो एक्सपीरियंस में बड़े होंगे और न तो स्किल में बड़े होंगे, ठीक है। तो उनसे आपको फ़ायदा मिल सकता है। तो ओवरऑल यही है, और मैं आप लोगों को हाईली सजेस्ट सजेस्ट करती हूँ कि इस Video का जो एनालिसिस पार्ट है उसको सुन लीजिए, वहाँ पर भी मैंने काफ़ी कुछ चीज़ें एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो अगर ये वाला Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आपका असेंडेंट Scorpio यानी Vrishchik है तो सैटर्न आपके फोर्थ हाउस पर Aquarius साइन में डायरेक्ट मोशन पर आ रहे हैं। तो अगर आप लोग होम, लैंड, रियल एस्टेट या फिर पॉलिटिक्स पॉलिटिशियन हो, पॉलिटिक्स में काम करते हो, गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हो, तो डेफिनेटली सैटर्न इस वक्त आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, सपोर्ट करेंगे। अगर आप अगर आप कोई होटल मैनेजमेंट या फिर होटल रिसोर्ट या फिर रेस्टोरेंट या फिर कोई भी food business, home, land, real estate हो के साथ कनेक्टेड कोई काम करते हो, बिल्डर्स हो, furniture, interior home decoration, event management, event planners हो, या फिर आप, आप लोग गेमिंग प्रोफेशन के साथ कनेक्टेड हो, तो डेफिनेटली सैटर्न आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, सपोर्ट करेंगे। But on the other hand क्या होगा कि सैटर्न ना इस वक्त आपको आ, आ, कहीं ना कहीं आपको अपने परिवार वालों के तरफ, आपके पर्सनल लाइफ के तरफ और आपके प्रोफेशनल लाइफ के तरफ, दोनों के तरफ ही आपको बैलेंस बना के चलना पड़ेगा, दोनों को ही आपको ध्यान देना पड़ेगा, दोनों की तरफ ही आपको अपना लाइक जो टाइम है आपको देना पड़ेगा। अदरवाइज देखेंगे कि कोई ना कोई एक सेक्शन जो है वो डिसबैलेंस हो रहा है और उसके वजह से प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो अगर आप लोग नेचुरली फोर्थ हाउस के साथ कनेक्टेड कोई प्रोफेशन के साथ कनेक्टेड हो तो वो तो ठीक है, अदरवाइज अगर आपका प्रोफेशन अलग है तो वहाँ पर आपको थोड़ा बैलेंस बना के चलना पड़ेगा। आपको अपने परिवार की तरफ भी ध्यान देना पड़ेगा और अपने आ, काम के तरफ भी ध्यान देना पड़ेगा। और वहीं पे एक्चुअली एक प्रॉब्लम भी है, क्योंकि सैटर्न का सेवेंथ एस्पेक्ट आपका टेंथ हाउस पे है और सैटर्न का थर्ड एस्पेक्ट आपके सिक्स्थ हाउस पे है, तो यहाँ पर आपका जो करियर है जो वो हैवीली एक्टिवेट हो गया है।
और इस वजह से क्या होगा कि सैटर्न आपको इस वक्त अपने प्रोफेशन में थोड़ा बहुत आपको डिले दिखाई दे सकता है, थोड़ा बहुत। देखो, अगर आप लोग जब सैटर्न रेट्रोग्रेड था उससे पहले किसी प्रोजेक्ट में काम कर रहे हो, वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम चल रहा था तो उसमें पॉजिटिव ग्रोथ होगा। पर अगर कोई नया प्रोजेक्ट है तो उसमें कुछ कुछ डिलेज, कुछ कुछ ऑब्स्टिकल्स आ सकते हैं। तो आप लोग इतना बिजी हो जाएंगे अपने करियर में कि सैटर्न आपको जानबूझ के आपके प्रोफेशन में आपको काफ़ी लॉन्ग आवर्स तक आपको काम करवाएंगे, आपका वर्क रिस्पॉन्सिबिलिटी इस वक्त बढ़ जाएगा, क्योंकि आपका जो काम है ना वो उसमें थोड़े बहुत इश्यूज आ सकते हैं, तो उसको रिजॉल्व करने के लिए आपको एक्स्ट्रा टाइम चाहिए। तो उस इस टाइम मतलब लाइक अपने करियर को हैंडल करते करते आप देखेंगे कि आपके परिवार वाले आपको लाइक कंप्लेन कर रहे हैं कि आप घर में टाइम नहीं देते हो, आप बहुत ज़्यादा मतलब अपने काम में बिजी रहते हो, तो आपको अपने परिवार की तरफ भी आपको ध्यान देना पड़ेगा। और जैसे आप अपने परिवार की तरफ ध्यान देने लगेंगे तो आपके प्रोफेशनल लाइफ में कुछ ना कुछ आने लगेगा। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप लोग थोड़ा प्लान बना लो, प्रॉपर एक एक ऑर्गेनाइज्ड वे में आप लोग काम करना शुरू करो, उससे आपको फ़ायदा होगा, जहाँ पर आप लोग प्रॉपर बैलेंस बना पाएंगे। मेन थीम यही होगा, ठीक है। और इस Video का जो Transit Analysis पार्ट है उसको आप लोग डेफिनेटली सुन लीजिए, उससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर आप लोग कोई रेमेडी करना चाहते हो तो रेमेडी वाइज आप लोग देखो आ, आ, हनुमान जी की पूजा कर सकते हो, ठीक है। भगवान शनिदेव का बीज मंत्र जाप कर सकते हो, भगवान हनुमान की पूजा कर सकते हो और भगवान गणेश जी की पूजा कर सकते हो, तो इससे फ़ायदा होगा। और अगर आप लोग पूजा नहीं कर सकते हो तो देखिए, पूजा अगर नहीं कर सकते हो तो एटलीस्ट आप मंत्र सुन सकते हो, तो उससे भी फ़ायदा होगा, ठीक है। ख़ास करके हनुमान चालीसा या फिर अगर भगवान शनिदेव का बीज मंत्र है आप लोग सुन सकते हो, उससे भी फ़ायदा होगा, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को मेरे ये Video एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आपका असेंडेंट Sagittarius यानी Dhanu है तो सैटर्न आपके थर्ड हाउस पर डायरेक्ट मोशन पर आने वाले हैं। तो ये एक परफेक्ट टाइम है अगर आप लोग कोई भी नया काम करना चाहते हो और पहले आपको करेज नहीं मिल रहा था और शायद जब सैटर्न रेट्रोग्रेड मोशन पे थे तब आप लोग प्रॉपर प्लानिंग कर रहे थे या फिर चीज़ों को बहुत ज़्यादा सोच रहे थे कि आपको ये काम करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो फाइनली ये एक ऐसा टाइम है जब सैटर्न जैसे ही डायरेक्ट मोशन पर आएंगे तो तब सैटर्न आपको इनकरेजमेंट देंगे कि आप खुद से अपना एफर्ट डालें और जो काम आप करना चाहते हो वो आप कर पाएंगे। हाँ, proper strategy, proper information wise planning बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
और डेफिनेटली आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि सैटर्न पेशेंस को रिप्रेजेंट करता है। तो पेशेंस के बिना आप लोग कोई भी काम रैंडमली नहीं कर पाएंगे, और अगर करने की कोशिश करेंगे तो तब वहाँ पर आपको बाधा दिखाई देगा। अभी देखिए सैटर्न क्योंकि आपके थर्ड हाउस पर है तो यहाँ पर हो सकता है कि आपका शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल हो सकता है, बहुत सारे कॉन्फ्रेंसेस, बहुत सारे मीटिंग्स आपको अटेंड करना पड़ेगा। बट आपको देखना पड़ेगा कि आपका कम्युनिकेशन जो है वो काफ़ी हद तक कोल्ड हो सकता है, क्योंकि सैटर्न एक बहुत ही कोल्ड प्लैनेट है, सैटर्न एक मेलेफिक प्लैनेट है। तो आपका कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है कि कभी-कभी आप लोग बहुत ज़्यादा बात करेंगे, बहुत ज़्यादा एक्सट्रोवर्ट बिहेव करेंगे, और ना तो आप लोग रेबेलियस और कोल्ड बिहेव कर सकते हो। वो आपके चार्ट के ऊपर और आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड के ऊपर भी थोड़ा बहुत डिपेंड करेगा। तो अगर आपको लग रहा है कि आप थोड़ा हार्श बिहेव कर रहे हो और उसके वजह से प्रॉब्लम हो रहा है, तो यहाँ पर आपको अपने कम्युनिकेशन पे ध्यान देने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ मुझे लगता है कि जैसे ही आप किसी कॉन्फ्रेंसेस में जाएंगे, किसी मीटिंग्स पे जाएंगे, तो वहाँ पर आप लोग बहुत ही सीरियस तरीके से बात करेंगे और उससे आपको फ़ायदा मिल सकता है। तो यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कि आपका कम्युनिकेशन स्टाइल कैसा हो रहा है और उसके ऊपर थोड़ा ऑब्जर्व रखना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप लोग लाइक मीडिया इंडस्ट्री के साथ कनेक्टेड हो तो यहाँ पर आप लोग बहुत ज़्यादा सीरियस तरीके से बिहेव करेंगे। अगर स्पेसिफिकली आप लोग जर्नलिस्ट हो आ, तो यहाँ पर आपको उन्नति मिल सकता है। बट अपार्ट फ्रॉम that अगर आप लोग किसी क्रिएटिव सेक्टर में काम करते हो, जैसे film industry, arts, media, creativity, तो देखो अगर वो टेक्निकल क्रिएटिविटी है, बिहाइंड द सीन्स काम करते हो तो सैटर्न आपको हेल्प करेंगे। बट अगर आप लोग एक्टर एक्ट्रेसेस हो तो देखेंगे कि ऐसा टाइप का आपको रोल मिलेगा जो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग है, लाइक आपको बहुत ज़्यादा उसके लिए प्रैक्टिस करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, उसका इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा गहरा होगा और वो थोड़ा सोशल के साथ, लाइक सोसाइटी के साथ, समाज के साथ कनेक्टेड कोई थीम होगा। तो ये सब थीम इस वक्त प्ले आउट होंगे। इस वक्त आपको कोई बहुत ही सैटर्नियन गुरु, मेंटर या फिर फादर फिगर मिल सकता है या फिर कोई मैनेजर मिल सकता है जो कि आपको बहुत ज़्यादा लाइक बहुत स्ट्रिक्ट होंगे बट आपको हेल्प करेंगे अपने लाइफ में ग्रोथ और प्रोग्रेस पाने के लिए। एजुकेशन सेक्टर में भी इस वक्त आपको हेल्प मिलेगा, ग्रोथ मिलेगा। बट कोई भी चीज़, कोई भी गोल आप सेट कर रहे हो, कहीं पर भी किसी भी एरिया पे आप लोग काम कर रहे हो, बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क की ज़रूरत है, ओके। और डिसिप्लिन होना पड़ेगा, ना तो कुछ काम नहीं होगा, पेशेंस रखना पड़ेगा। और अगर आप लोग को कुछ भी नया सीखना चाहते हो तो उसके लिए भी टाइम अच्छा है, बट आपको मेहनत बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि थर्ड हाउस जो है वो पूरा एफर्ट को रिप्रेजेंट करता है। तो एफर्ट बहुत ज़्यादा आपको लॉन्ग आवर्स तक आपको काम करना पड़ेगा, काफ़ी टाइम तक उसको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, उसके बाद जाकर आपको प्रॉपर रिजल्ट मिलेगा। हर बारी नहीं कर सकते हैं। अगर आप लोग कंसल्टिंग, एडवाइजिंग, गाइडिंग या फिर टीचिंग रिलेटेड कोई भी काम करते हैं तो वहाँ पर आपको सक्सेस मिलेगा, ठीक है। तो इस Video का जो एनालिसिस पार्ट है उसको भी डेफिनेटली आप लोग सुन लीजिए, काफ़ी अच्छा आपको सपोर्ट मिलेगा, बहुत सारे अलग इन्फॉर्मेशन भी मिलेंगे। और अगर ये वाला Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आपका असेंडेंट Capricorn यानी Makar है तो सैटर्न आपके सेकेंड हाउस Aquarius साइन पर डायरेक्ट मोशन पर आ रहे हैं। तो अगर इससे पहले आपके फैमिली सिचुएशन में या फिर फाइनेंशियल सिचुएशन में कोई भी प्रॉब्लम था और अगर आपने जो प्रॉब्लम है उसको अगर आप लोगों ने निकाल लिया है कि क्या प्रॉब्लम है, आपको समझ में आ गया है, तो उसके तरफ एक्शन लेने के लिए ये टाइम बहुत ज़्यादा अच्छा है। अपने फाइनेंस को मैनेज करने के लिए, सेविंग्स को मैनेज करने के लिए और अपने फैमिली के साथ रिलेशनशिप को मैनेज करने के लिए और किसी भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट के लिए ये टाइम परफेक्ट है। बट कहीं पर भी आप कोई भी काम कर रहे हो उसके लिए प्रॉपर प्लानिंग, प्रॉपर इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सैटर्न कोई भी रैंडम एक्शन को रिप्रेजेंट नहीं करता है, तो इसीलिए आपको जो भी एक्शन लेना है प्रॉपरली सोच समझ करके आपको लेना है, तभी आपको फ़ायदा होगा। ओके, अभी सैटर्न का जो थर्ड एस्पेक्ट है ना वो आपके फोर्थ हाउस पे है, तो आपको अपने परिवार के तरफ इस वक्त ड्यूटीफुल होना पड़ेगा, कमिटेड होना पड़ेगा, सेक्रीफाइस भी करना पड़ सकता है। अब सेक्रीफाइस ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा कुछ सेक्रीफाइस, कभी-कभी हो सकता है कि आप अगर पहले अपने फैमिली को टाइम नहीं दे पाते थे अपने काम के वजह से या फिर किसी और चीज़ के वजह से, तो हो सकता है कि इस वक्त कोई एक सिचुएशन ऐसा होगा जहाँ पर आपको अपने परिवार की तरफ अपना आ, समय देना पड़ रहा है। आपको शायद अपना लाइक अगर आप किसी लॉन्ग डिस्टेंस स्पेस पे रहते हो तो आपको अपने परिवार के पास वापस आना पड़ रहा है कुछ दिनों के लिए, कुछ ही कुछ कारणवश। तो इस वक्त अपने परिवार के हेल्थ के प्रति और अपने परिवार के तरफ, अपने फैमिली के तरफ, अपने होम लाइफ के तरफ आपको ध्यान देना पड़ेगा और अगर सेक्रीफाइस की ज़रूरत है तो आपको करना पड़ेगा, क्योंकि सैटर्न का थर्ड एस्पेक्ट जो है वो कार्मिक एस्पेक्ट होता है, तो आपका कारमा थ्रू योर फैमिली भी इस वक्त आएगा। और अगर इस वक्त आप लोग by any chance home, land, real estate या फिर कोई गाड़ी या फिर कोई एसेट परचेस करने के बारे में सोच रहे हो तो आप लोग देखो खरीद सकते हो, बट क्योंकि सैटर्न का थर्ड एस्पेक्ट है तो प्रॉपरली आप लोग सभी जो लीगल डॉक्यूमेंट है या फिर एसेट या फिर गाड़ी या फिर होम, लैंड, रियल एस्टेट से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है उसको प्रॉपरली जान लीजिए और उसके बाद ही आप लोग कोई डिसीजन लीजिए, ना तो बाद में जाकर उसके लिए प्रॉब्लम हो सकता है। अभी देखिए, क्योंकि अभी प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल में क्या हो सकता है कि कोई बहुत ही ओल्ड एजेड या फिर आपसे बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड ऐसे किसी इंसान के साथ आपकी मुलाकात हो सकती है जो आपको इस वक्त आपके करियर में आपको हेल्प कर सकता है, सपोर्ट कर सकता है। तो ये एक परफेक्ट टाइम है इन सभी चीज़ों के लिए कि आपको कोई, आप कोई मेंटोर ढूंढ रहे हो तो वहाँ पर आपको मिलेगा, अगर आप कोई गुरु या फिर टीचर ढूंढ रहे हो तो वो आपको मिलेगा। बट देखिए, क्योंकि सैटर्न का जो सेवेंथ एस्पेक्ट है वो आपके एट्थ हाउस के प्रति है, तो इस वक्त आपको अपने परिवार की तरफ और अगर आप लोग मैरिड हो तो अपने इन लॉज के तरफ भी आपको ध्यान देना पड़ेगा।
अगर आप लोग अगर आपका और आपके पार्टनर का जॉइंट एसेट है तो वो तो जॉइंट एसेट को भी किस तरह से ग्रो करवाना है, कहाँ पर इन्वेस्ट करना है, इन चीज़ों की तरफ भी आपको चीज़ लाइक ये सब चीज़ें भी आपको मैनेज करना पड़ेगा इस वक्त, ठीक है। और अगर आपके रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम होता है, क्योंकि देखो सेवेंथ हाउस से सेकंड पोजीशन पे एट्थ हाउस आता है, तो हो सकता है कि आपके अगर आपके रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम है तो वहाँ पर भी आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो ओवरऑल ये टाइम है जहाँ पर आप लोग अपने बिगड़े हुए काम को ठीक कर सकते हो through your own action, through your own karma, ठीक है। तो इस Video का जो एनालिसिस पार्ट है उसको भी सुन लीजिए, काफ़ी सारे चीज़ें वहाँ पर भी मैंने मेंशन किया है। और अगर ये वाला Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आपका असेंडेंट Aquarius यानी Kumbha है तो सैटर्न आपके लग्ना पर डायरेक्ट मोशन पर आने वाले हैं। तो ये एक परफेक्ट टाइम है जहाँ पर आपको अपने लाइफ में किसी भी एस्पेक्ट में, किसी भी एरिया में अगर कोई भी प्रॉब्लम दिखाई देता है तो उसको आप लोग रिजॉल्व कर सकते हो through proper planning and through proper action. तो प्रॉपर प्लानिंग कीजिए, पहले देखिए कि आपको अपनी लाइफ में कहाँ पर प्रॉब्लम है। अगर आपको दिखता है कि आपके पर्सनैलिटी में कुछ चेंजेस लाने की ज़रूरत है, आपके बिहेवियर में कोई कोई चेंजेस लाने की ज़रूरत है, शायद आप बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन्ड नहीं हो तो आपको डिसिप्लिन होना पड़ेगा। अगर ये सब चेंजेस आप अपने अंदर लाना चाहते हो, परफेक्ट टाइम है। अगर आप देखते हो कि अपने रिलेशनशिप में आपको प्रॉब्लम है, शायद आप टाइम नहीं देते हो या फिर आप बहुत ज़्यादा काम में बिजी रहते हो और नहीं तो आपका पार्टनर टाइम नहीं देता है, आपका पार्टनर टॉक्सिक है, तो एग्जैक्टली क्या डिसीजन आपको लेना चाहिए कि आपके लाइफ में रिलेशनशिप रिलेटेड इश्यूज सॉल्व हो जाए, तो ये एक परफेक्ट टाइम है। अगर आप लोग बिजनेस करते हो, मान लो कि कुछ चीज़ें बिजनेस में गलत चल रहा है, शायद क्लाइंट्स के साथ आपका प्रॉब्लम हो रहा है, तो एग्जैक्टली प्रॉब्लम कहाँ है, वो क्या चीज़ है जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो रहा है, तो इन सभी सेक्शंस को इस वक्त आप लोग प्रॉपरली रिजॉल्व कर सकते हो। नॉट ओनली that, अगर प्रॉब्लम नहीं है तो अपने पर्सनैलिटी में, अपने रिलेशनशिप को और लाइक आपके बिजनेस को, आपके करियर को, आपके पर्सनल लाइफ को, आपके प्रोफेशनल लाइफ को, इन सारे चीज़ों को आप लोग और भी ज़्यादा बेहतर बना सकते हो। आप लोगों के लिए परफेक्ट टाइम है ये, क्योंकि आपके लिए एक राजयोगा बन रहा है कि आपका जो लग्ना लॉर्ड है वो लग्ना पर वापस आ रहे हैं। तो ये एक बहुत ही बड़ा आप लोगों के लिए अच्छा चेंजेस, अच्छा ट्रांसफॉर्मेशन आपके लाइफ में लेके आ सकता है। तो अगर आप लोग कुछ नया काम भी करना चाहते हो तो वो भी आप लोग कर सकते हो, क्योंकि सैटर्न का थर्ड एस्पेक्ट आपके थर्ड हाउस पर है। थर्ड हाउस जो है वो आपके करेज को रिप्रेजेंट करता है, आपके कम्युनिकेशन को रिप्रेजेंट करता है। तो इस वक्त हो सकता है कि आप लोग शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवलिंग करेंगे। हाँ, छोटे भाई बहन, फ्रेंड सर्कल एंड नेबर्स के साथ कुछ अनबन हो सकता है, तो उसके ऊपर थोड़ा ध्यान रखिए। अपार्ट फ्रॉम that, अगर कोई काम करने के लिए कोई करेज चाहिए था पर इससे पहले आपको नहीं मिल रहा था करेज, तो इस वक्त आप लोग कर सकते हो, आपके अंदर करेज आएगा।
और करियर में मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ इस वक्त आपको निभाना पड़ेगा। आइदर देखेंगे कि आपका वर्क लाइफ में आपके जो बॉसेस है, जो अथॉरिटीज़ है, आइदर प्रमोशन देंगे, अगर प्रमोशन आपके करंट महादशा लॉर्ड इंडिकेशन दे रहे हैं तो, अदरवाइज देखेंगे कि कोई वर्क रिकॉग्निशन मिल सकता है आपको, और नहीं तो आपका वर्क रिस्पॉन्सिबिलिटी इस वक्त बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिसके वजह से लॉन्ग आवर्स ऑफ वर्क जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लाइफ में। तो देखिए मैक्सिमम जो है ये as per generalise transit prediction ये तो आप लोगों के लिए बेनिफिट रिजल्ट ही ज़्यादा तक लेके आएंगे, बट अगर आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड कुछ नेगेटिव रिजल्ट की तरफ इंडिकेशन दे रहे हैं तो आपको देखना पड़ेगा कि उस लाइक करंट महादशा एंड अंतर्दशा लॉर्ड के साथ सैटर्न का क्या कनेक्शन है, तो उस स्पेसिफिक एंगल में कुछ कुछ नेगेटिव चीज़ें आ सकता है, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम that मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगी कि इस Video का जो ट्रांजिट एनालिसिस पार्ट है उसको सुन लीजिए, उस पर भी मैंने काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन दिया है। और अगर यह वाला Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आपका असेंडेंट Pisces यानी Meen है तो सैटर्न आपके ट्वेल्थ हाउस पर Aquarius साइन पर डायरेक्ट मोशन पर आने वाले हैं। तो देखिए अगर आप लोग काफ़ी टाइम से किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पर ट्रैवलिंग करना चाहते हो बट बाय एनी चांस वो ट्रैवल रुका हुआ था, नहीं जा पा रहे थे, या फिर काफ़ी टाइम से आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आपका लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल आने वाला है आपके लाइफ में पर नहीं हो रहा है, तो ये एक परफेक्ट टाइम है जहाँ पर सैटर्न इन चीज़ों को ट्रिगर कर सकता है। और साथ ही में इस वक्त आप आप लोग देखेंगे कि आपका करियर में आपको बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, आपके करियर में आपको बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, आपको अपने हेल्थ की तरफ भी बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि देखो सैटर्न का जो सेवन्थ एस्पेक्ट है ना वो आपके सिक्स्थ हाउस पे है, तो सिक्स्थ हाउस आपके हेल्थ को भी रिप्रेजेंट करता है और आपके daily work life, daily work routine को भी रिप्रेजेंट करता है। तो नॉट ओनली आपको अपने करियर में बहुत ज़्यादा लंबे समय तक आपको काम करना पड़ेगा, रिपीटेड वे में आपको काम करना पड़ेगा, बट आपको अपने हेल्थ को भी ध्यान में रखना पड़ेगा और हेल्थ के लिए भी आपको काम करना पड़ेगा। तो ये दोनों चीज़ें ही सैटर्न इस वक्त लेके आएंगे। और साथ ही में क्योंकि देखो सैटर्न का जो टेंथ एस्पेक्ट है ना वो आपके नाइन्थ हाउस पर है, तो इस वक्त अगर आप लोग पढ़ाई कर रहे हो और पढ़ाई की वजह से किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पर ट्रैवल करना चाहते हो तो वो भी हो सकता है, और नहीं तो लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस में से कोई गुरु, कोई मेंटर आपको मिल सकता है। फॉर एग्जाम्पल कि आप लोग ट्रैवल कर रहे हो कहीं पर और वहाँ पर आपको कोई वर्क मेंटोर मिल गया, कोई मैनेजर मिल गया, कोई बॉस अथॉरिटी मिल गया जो आपको एज अ मेंटोर आपको सपोर्ट कर रहे हैं, आपको सलाह परामर्श दे रहे हैं कि क्या करने से, कौन सा रास्ता लेने से आपको अपने करियर में ग्रोथ दिखाई देगा। मान लीजिए कि आप लोग किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पर ट्रैवल कर रहे हो और वहाँ पर आपको कोई स्पिरिचुअल गुरु मिल गए जो आपको अपने करियर में बैलेंस बनाने में आपको हेल्प कर रहे हैं, आपको ध्यान लगाने में, प्रॉपर डिसीजंस लेने में आपको हेल्प कर रहे हैं, तो इस टाइप का चीज़ें भी इस वक्त आपको दिखाई दे सकता है। बट हाँ, फैमिली के साथ इस वक्त प्रॉब्लम होंगे, फाइनेंस को मैनेज करने के लिए इस वक्त प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि देखो सैटर्न का थर्ड एस्पेक्ट जो है वो आपके सेकेंड हाउस में है। सेकेंड हाउस जो है वो आपके फैमिली को रिप्रेजेंट करता है, आपके स्पीच, आपके कम्युनिकेशन को रिप्रेजेंट करता है और आपके फाइनेंस को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर देखो क्योंकि सैटर्न का थर्ड एस्पेक्ट कार्मिक होता है तो यहाँ पर मनी मैनेजमेंट को लेकर थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। हो सकता है कि आप सेविंग्स करना चाहते हो बट एक्सपेंसेस ज़्यादा हो रहे हैं, तो ये सब थोड़े बहुत चीज़ें हो सकता है। तो थोड़ा केयरफुली आप लोग अपना पैसा मैनेज कीजिए। कहीं पर भी पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं थोड़ा प्रॉपरली रिसर्च कर लीजिए कि जहाँ पर पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो वो अच्छा है कि नहीं है, उसका कॉन्सिक्वेंसेस क्या क्या हो सकता है, उसके पीछे जो भी लॉजिक है, जो भी चीज़ें हैं उसको प्रॉपरली समझ लीजिए, उसके बाद इन्वेस्ट कीजिए, ना तो प्रॉब्लम होगा। और अपने परिवार वालों के साथ आपका इस वक्त झगड़ा हो सकता है, अनबन हो सकता है, तो यहाँ पर थोड़ा सा कोशिश कीजिए ताकि झगड़ों को अवॉइड कर सकें, ठीक है। तो ओवरऑल यही है। तो आ, मैं हाईली सजेस्ट करती हूँ कि आप लोग अपना जो Transit Analysis पार्ट है उसको आप लोग सुन लीजिए, और वहाँ पर मैंने काफ़ी सारे चीज़ों के बारे में कहा है। और अगर ये वाला Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you.